इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत इसका उप्योग फेफडों यानि की जैसे निमोनिया, कान, नाक साइनस, मूत्रपत, त्वचा और कोमल उतकों के संक्रमन के इलाज के लिए किया जाता है। इस दिन एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रखने में मदद मिलेगी। खुराक इस बात पर निर्भर करेगी कि आपका इलाज क्या किया जा रहा है। लेकिन आपको हमेशा आपने डॉक्टर द्वारा बताए अनुसार इस एंटी बाउटेक का पूरा कोस पूरा क चाहिए। जब तक आप बहतर महसूस नहीं कर लेते तब तक इसे लेना बंद न करें। यदि आप इसे जल्दी लेना बंद कर देते हैं तो कुछ बैक्टीरिया जीवित रह सकते हैं और संक्रमन वापस आ सकता है या खराब हो सकता है। इस दवा के सबसे आम साइड इफे कि क्या आपको किसी एंटीबाउटिक से अलजी है या किड्नी या लीव की कोई समस्या है। आपको अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं क्योंकि वे इस दवा को प्रभावित या प्रभावित कर सक करने के लिए सुरक्षित माना जाता है यदि डॉक्टर द्वारा निर्धारित किया गया हो। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके को क्लिक करें धन्यवाद।